हेलो दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, आप सभी का competition community में स्वागत करता हूं। आज की हमारी विशेष चर्चा महिला सुपरवाइजर को लेकर होगी। इस पे हम लोग मुख्य रूप से महिला संबंधी जो महिला और बाल विकास संबंधी जो योजनाएं हैं उस पर हम विशेष रूप से विस्तार से चर्चा करेंगे कि कैसे इसको पढ़ा जाए और कैसे हमको इसको इस टॉपिक को क्लियर किया जाए, क्योंकि ये जो महिला एवं बाल विकास संबंधी योजनाओं का जो टॉपिक है आपके सिलेबस में मिलेगा और साथ साथ इस पे से भर भर के प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए आइए इस पर चर्चा करें। इससे पहले ऐसी महिलाएं या ऐसी जो बच्चियां हैं जो इस महिला सुपरवाइज़र का तैयारी करना चाहती हैं, तो मैं उनको बता दूं कि ये राजपत्र में प्रकाशित हो चुका है कि कितने वेकेंट पोस्ट हैं। साथ साथ कुछ ही समय बाद आपके जो व्यापम संस्था है, पिछले बार उसने ही ली थी, और ये जो पोस्ट है उस निकल जाएगा और निकलने के बाद क्या होता है, फिर समय के तैयारी के लिए समय नहीं होता। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको अभी से ही पढ़ना चालू कर देंगे। इसके लिए आपको एक सिलेबस की जरूरत होगी। तो सिलेबस मैं बता देता हूँ। देखिए इसमें सिलेबस बहुत ज़्यादा कठिन तो नहीं है, सरल है और प्रश्न जो होते हैं बहुत ईजी आते हैं। ठीक है, तो पहले हम लोग इस पर सिलेबस को देख लेते हैं, इसका पाठ्यक्रम कैसा है, उसके बाद हम लोग महिला एवं बाल विकास संबंधित योजनाओं पर विस्तार से चर्चा करेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले अगर सिलेबस की बात करें तो पहले पोस्ट आप देख लो। महिला सुपरवाइजर में दो प्रकार के पोस्ट निकले हैं। ठीक है, पहला होता है एक आपका खुली भर्ती। खुली भर्ती कहने का मतलब है ऐसा पोस्ट जो सभी फीमेल्स के लिए अवेलेबल है, यानी जो ग्रेजुएट महिलाएं हैं, चाहे वो कैसी भी हो, जैसे वर्किंग में हो, नॉन वर्किंग हो, विभाग में नहीं है, वो खुली भर्ती होती है, यानी ओपन परीक्षा होती है सभी महिलाओं के लिए। एक और पोस्ट लिखता है विभाग के लिए, यानी ऐसी महिलाएं जो ऑलरेडी आंगनबाड़ी आंगनबाड़ी जो कार्य करता है उसके रूप में कार्यरत सेवाएं दे रही हैं, उनके लिए भी पोस्ट है। तो दो प्रकार के इसमें पोस्ट होता है। ध्यान समझिए, जो सुपरवाइजर का पोस्ट है थोड़ा सा बड़ा पोस्ट है, आंगनबाड़ी जो कार्यकर्ता है उनसे बड़ा जाता है। तो आंगनबाड़ी जो कार्यकर्ता है उनके लिए भी परिसीमन पोस्ट निकला हुआ है, परिसीमन। तो दो तरीके से पोस्ट को भरा जाता है, एक खुली भर्ती से भरा जाता है और एक परिसीमन भर्ती से भरा जाता है। इसका सिलेबस थोड़ा सा अलग है, ज़्यादा अंतर नहीं है। डिटेल से अगर आप खुली भर्ती पढ़ेंगे तो परिसीमन वाला क्लियर हो जाता है। देखिए सबसे पहले इसमें पांच सेक्शन है। सबसे पहला जो सेक्शन है आपका women's and child development scheme, यही है महिला एवं बाल विकास संबंधित योजनाएं। ये 40 अंकों का है। मैं आपको बता दूं ये टोटल पेपर 200 नंबर का होता है। ठीक है, महिला एवं बाल विकास की जो आपका ये जो पेपर है ये 200 नंबर का होगा। पहला जो सेक्शन होगा महिला एवं बाल विकास संबंधी योजनाएं यानी women's and child development schemes है, 40 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसी पे हम चर्चा करेंगे आगे। इसमें अगर परिसीमन वाले में बात करें तो ये सीधा सीधा 120 नंबर का आता है। अब बताइए, देखिए सीधा 120 नंबर का ये जंक है। ठीक है, तो ये वाला अगर अगर पोर्शन आपका बहुत अच्छा हो गया, चूंकि आप वर्किंग क्लास में भी है तो आपको इसको समझने में, कोरिलेशन करने में बहुत आसानी होगी, मगर फिर भी काम करना और थोड़ा पढ़ना अलग लेवल का हो जाता है। तो अगर इसको आप अच्छे से कर लें तो एक आपकी जो तैयारी है में एक अंतिम रूप से जो कील है वो पड़ जाएगा, जिससे आपकी सफलता जो है सुनिश्चित हो सकती है। साथ साथ देखें इसमें और भी टॉपिक्स हैं, जैसे देखो तो इसमें ना जीएस है और रीजनिंग है, मतलब तार्किक योग्यता वगैरह है, ये आपका है सीधा इसमें अस्सी नंबर का, इसमें इसका रोल बहुत रहेगा, ठीक। अगर इसी में बात करें रीजनिंग एंड आपका जीएस सेक्शन का, तो ये आपका चालीस नंबर का है, ठीक। इसके साथ साथ बाकी जो चीज़ें एक्स्ट्रा जो होती हैं, जैसे कि इसमें अब हिंदी भी मिलेगा आपको, हिंदी है, फिर आपका मैथ्स है और आपका इंग्लिश है, यानी इसमें पांच सेक्शन है, दो, दोनों में पांच सेक्शन है। हिंदी तीस नंबर का, मैथ्स तीस नंबर का और आपका इंग्लिश बीस नंबर का, ये पचास हो गया, और आपका सॉरी ये एक सौ बीस, पचास और ये पचास, ये आपका दो सौ नंबर का। इसमें भी देखिए, ये देख लीजिए आपका रीजनिंग के बाद इसमें आ जाएगा आपका हिंदी, हिंदी, मैथ्स और इंग्लिश, ठीक है। ये आपका एक सौ साठ, ये बीस नंबर का एक सौ अस्सी और ये दस दस नंबर के दो सौ नंबर के, ठीक है। तो देखिए महिला बाल विकास संबंधी एक सौ बीस नंबर का, रीजनिंग और आपका ये आपका जीएस लगा देंगे तो चालीस, उसके बाद हिंदी बीस, मैथ्स दस, इंग्लिश दस। इस तरह से ये आपका सिलेबस है। चाहे आप खुली भर्ती की तैयारी करें, ठीक है, यानी ओपन, और या फिर आप परिसीमन यानी नौकरी पेशा है, अगर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है तो तैयारी करें, मगर आपको लगभग लगभग आप देख पा रहे हैं दोनों में सिलेबस थोड़ा नंबर्स का अंतर है, बाकी सिलेबस वही है, ठीक है। जीएस आपको इसमें भी पढ़ना है, इसमें पढ़ना है, इसमें थोड़ा ज़्यादा पढ़ना है, इसमें कम पढ़ना, नंबर्स ज़्यादा है, ठीक है, पढ़ना तो बराबर ही पड़ेगा। तो मैथ्स भी है, इंग्लिश भी है, इसमें थोड़ी महिला बाल विकास संबंधी योजनाएं ज़्यादा है, इसमें चालीस नंबर का है, ठीक है। चूँकि आयोग ऐसा उम्मीद करता है कि आप चूंकि वर्किंग है, इसी में काम करें तो आपको ज़्यादा जाना चाहिए, इसलिए इसके एडवांटेज दे रहा है, ठीक है। मगर इसमें भी चालीस नंबर का है। तो आइए इसको देखते हैं कि आज ये पहला जो चीज़ है इसको हम लोग कैसे डील करेंगे, कैसे इसको क्लियर करेंगे। तो सबसे पहला देखिए, देखिए सबसे पहला जो है इसमें चालीस नंबर का, उधर मैं बीस बता चुका हूँ। महिला एवं बाल विकास संबंधी जो योजनाएं हैं, कार्यक्रम है, इसमें चार सेक्शन है। जो लिखा हुआ है उसी सेक्शन को अच्छे से अगर आप पढ़ लें तो एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे। आप 40 में 40 स्कोर कर सकते हैं, चाहे आप 120 टू 120 स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। बस आप अच्छे से समझ लीजिए कि क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, उसकी वही यही चर्चा जो है आज हमारी है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले देखिए इसमें आईसीडीएस है, ठीक है, आईसीडीएस है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है, ठीक है, एकीकृत बाल विकास जो योजना है, ये पहला पहला सेक्शन है। दूसरा सेक्शन है विभागीय योजनाओं का समान ज्ञान, विभागीय योजनाएं जो है उसका समान ज्ञान आपको होना चाहिए। थर्ड जो सेक्शन है आपका है पोषण एवं स्वास्थ्य संबंधित जानकारी, और लास्ट है महिला एवं बच्चों संबंधित कानून। ये चार सेक्शन है। ये देखिए मान लीजिए अगर चालीस में भी बांटता हूँ तो चालीस में दस दस नंबर के आएंगे, ठीक है, और दस दस नंबर भी बहुत होते हैं, है ना। एक सौ बीस वाले को भी बांटोगे तो तीस तीस नंबर का आ जाएगा, ओके। तो हर एक सेक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप ऐसा नहीं कर सकते किसी को छोड़ के निकल जाओ।
ठीक है। तो सामान्य जानकारी मैं, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, महिला एवं बाल विकास की जो आई है सुपरवाइजर की पोस्ट जो आ रही है, इसके, इसके जो प्रश्न होते हैं ज़्यादा कठिन नहीं होते हैं, सामान्य होते हैं, लेवल टफ भी नहीं होता, हार्ड भी मतलब आपका सरल भी नहीं होता और कठिन भी नहीं होता, मॉडरेट लेवल में चलता है। तो सबसे पहले देखिए इस चार में से आज हम एक स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इसमें से पहला देखिए विभागीय जो योजना है उसको देखो, इसमें देखिए विभागीय योजनाओं में आपको तीन, तीन चीजें पढ़नी है, ठीक है, क्लियर रखिएगा। विभागीय योजनाओं में तीन चीजें, सबसे पहले विभागीय संस्थाओं के बारे में पढ़ना है, विभाग में कौन कौन सी संस्थाएं काम कर रही है और क्या काम कर रही हैं। साथ साथ जो योजनाएं केंद्रीय योजना है, क्योंकि साइट में जो है आपके विभागीय योजना में ये भी है तो इसको भी पढ़ना है, आप ऐसे छोड़ नहीं सकते, ठीक है। और साथ साथ विभागीय योजना जो राज्य की है उनको भी पढ़ना है। तो मुद्दे की बात है, अरे वो तो बहुत सारी है तो किसको पढ़ना है, तो पूरा उसमें लिस्ट है, आपको किसको पढ़ना है किसको नहीं पढ़ना, उतना ही पढ़ना है, एक्स्ट्रा और से कहीं से नहीं जाना है, इधर उधर नहीं भटकना है। तो देखिए सबसे पहले विभागीय संस्थाओं में जाएंगे तो ज्यादा नहीं है इसमें, सिर्फ और सिर्फ चार चीजें पढ़नी है, क्लियर रखिएगा। अगर आप बोलेंगे तो इसमें इसको, इसको ना हम लोग कमेंट में या आपका इस डिस्क्रिप्शन में इसको मैं पीडीएफ डाल दूंगा, आप इसको देख लीजिएगा, इतना ही पढ़ना है, एकदम फिक्स है, ठीक है। पहले विभागीय संस्था में नारी निकेतन के बारे में पढ़ना है, बाल गृह पढ़ना है, बालवाड़ी ससंस्कार आपका ससंस्कार केंद्र पढ़ना है और लास्ट में मातृ कुटीर पढ़ना है। ये चार ही चीजों पढ़ना है, ठीक है। विभागीय संस्था है। साथ साथ देखिए, हाँ योजनाएं अगर देखें, राज्य की योजनाएं देखें तो राज्य में ये योजनाएं पढ़नी है, कौन कौन सी योजनाएं पढ़नी है हम लोग पढ़ेंगे, आगे चर्चा करेंगे, सबको डिटेल से पढ़ेंगे। सक्षम योजना, पोषण अभियान, नवा अभियान योजना, संस्कार अभियान, महतारी जतन, महिला जागृति शिविर, साथ साथ छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना, आपका किशोरी बालिकाओं के लिए योजना, ऋण योजना, छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री आपका कन्या विवाह योजना, दो बार लिखा गया, ठीक है। उसके बाद देखिए मुख्यमंत्री सुपोषण योजना, स्वैच्छिक संगठनों के लिए अनुदान, किशोर बालिकाओं के लिए योजना, समेकित बाल विकास योजना, महिला स्व सहायता समूह गठन सशक्तिकरण, पूरक पोषण आहार कार्यक्रम, एकीकृत बाल संरक्षण योजना। ये सत्रह योजनाएं आपको पढ़नी है डिटेल्स, ठीक है। पोस्ट लेना है, सुनिश्चित करना ही है अपनी तैयारी को, तो ऐसे हल्के में नहीं चलेगा, मेहनत तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये सत्रह योजनाओं को आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक। और आपके पास समय कम है, नोटिफिकेशन निकलने के बाद आप और सब्जेक्ट भी तो ध्यान में से पढ़ना है, तो वो सब करेंगे कि ये करेंगे, कैसे करेंगे। तो ये सत्रह योजनाएं राज्य की योजना है, साथ साथ केंद्रीय योजनाएं भी कुछ पढ़नी है। शक्ति सदन, सखी वन स्टॉप सेंटर, ना आपका नारी बचाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना, साथ साथ सखी निवास, राष्ट्रीय शिशु शिशुगृह योजना, स्वैच्छिक संगठनों का सामान्य अनुदान और स्वैच्छिक संगठनों का संख्यात्मक सहायता, ये सभी पढ़ना है। आठ के बाद देखिए, ठीक, इतना तो आप केंद्र में पढ़ लीजिए, ज्यादा नहीं है, केंद्र का आठ ही जो है, उसमें सत्रह है, इसमें आठ है, और साथ साथ चार आपकी संस्थाएं के बारे में पढ़ना है। तो चलिए हम लोग ना आज स्टार्ट करते हैं। इन जो विभागीय योजनाएं हैं इसमें से पहला जो टॉपिक है आपका संस्थाओं के बारे में, चार संस्थाओं में से एक संस्था को हम लोग उठाते हैं, ठीक है, जिसका नाम है नारी निकेतन, ठीक है। तो पहला जो मैंने बताया था आपको चार संस्थाएं, इन चार संस्थाओं में से पहली संस्था जो है वो उसका नाम है नारी निकेतन। तो चलिए नारी निकेतन पर चर्चा करते हैं। देखिए नारी का मतलब हुआ महिला, वो तो समझ ही गए, और निकेतन का मतलब होता है, पर्यायवाची होता है घर, ठीक है। तो एक आप ऐसे समझिएगा, नारी मतलब महिला और घर मतलब घर। तो देखिए ये संस्था जो है महिलाओं को घर प्रदान करती है, आवास देती है। तो देखिए नारी को रिलेट कर लेना, नारी का घर या नारी के लिए घर, तो नारी निकेतन हो गया आपका, नारी के लिए घर मुहैया करवाना, ठीक है। इसमें क्या होगा, देखिए पहले तो लाभार्थी देखिए क्या करते हैं, क्या काम करते हैं। तो सबसे पहले जो महिलाएं हैं वो 16 साल से ज्यादा की होनी चाहिए, ठीक है। तो 16 साल की ऐसी महिलाएं जो, जो क्या हो, कैसी हो, अनाथ हो, ठीक है। जो देखिए ऐसे भी कुछ भी नहीं कर देना है, अच्छे से पढ़ना है, डिटेल से पढ़ना है। यही 5 लोग हैं, ठीक है, और कोई नहीं है, और कोई एक्स्ट्रा और लिखेगा जिनमें से कौन सा इसमें शामिल नहीं है, तो याद रखिएगा ये पांच ही के पांच ही शामिल है। कई बार फंसाने के लिए क्वेश्चन दे देता है, मगर आपके नारी निकेतन में केवल और केवल 5 प्रकार की महिलाओं को ही शामिल किया गया है, जो कि 16 साल से ऊपर, ठीक है। तो 16 साल से ऊपर कौन सी महिलाएं, अनाथ महिलाएं। ऐसी महिलाएं जो क्या हो, अनाथ हो। अनाथ हो कहने का मतलब उनका कोई ना हो, ठीक है, अनाथ है, जिसे माता पिता कोई खत्म हो जाते हैं, अनाथ कहलाते हैं। उसके बाद विधवा हो, ऐसी महिलाएं जो जिनके पति एक्सपायर कर गए हैं, विधवा हो। आज निराश्रित मतलब उनके कोई आशा नहीं हो, मतलब किसी मतलब आश्रित ना हो, मतलब इनके इनके भरण पोषण के लिए कोई ना हो, निराश्रित कहलाएंगे। साथ साथ तिरस्कृत हो प्रतिज्ञा मतलब समाज ने, घर ने, परिवार ने जिन महिलाओं को अत्याचार करके छोड़ दिया है, ठीक है, उनमें हम लोग किसको रखेंगे, तिरस्कृत और प्रत-, एक ही चीज है, तिरस्कृत और प्रतिज्ञा, परित्यक्ता। तो ये जो महिलाएं हैं, साथ साथ याद रखिएगा 5 प्रकार की महिलाओं को हम लोग नारी निकेतन में शामिल करते हैं, जगह देते हैं, ठीक है। कौन कौन सी हो गए, तो 16 साल से ऊपर महिलाएं जो कि अनाथ हैं, साथ साथ विधवा है, निराश्रित है, तिरस्कृत है और आपका परित्यक्ता है, ठीक है। तो ये महिलाएं हमारी शामिल होंगी। साथ साथ अब क्या होगा इनके लिए, तो सुनिए ध्यान से समझिएगा, लाभार्थी क्या कर सकते हैं। तो देखिए उद्देश्य, उसके बाद उद्देश्य इसका क्या है, 16 साल की महिलाओं को रखेंगे, इनको शिक्षण देंगे, पहले बात तो इनको भोजन देंगे, आवास देंगे, ठीक है, शिक्षित करेंगे, प्रशिक्षित करेंगे और स्वावलंबन का प्रयास करेंगे। देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्वावलंबन। स्वावलंबन मतलब जिस इसका उद्देश्य ही यही है, उद्देश्य यह है कि सेल्फ डिपेंडेंट महिलाओं को बनाएंगे, ठीक है, रहने के लिए घर देंगे, साथ साथ उसके लिए उनको रहने के लिए दे रहे हैं तो पोषण की भी व्यवस्था करनी पड़ेगी, तो उनको भोजन भी देंगे और भोजन देने के साथ प्रशिक्षण देंगे, ट्रेनिंग देंगे और ट्रेनिंग में सिखाया जाएगा कि आप कैसे स्वावलंबन हो सकते, स्वावलंबी हो सकते हो और आपकी रुचि जिसमें होगी उसमें आप क्या करिए, भाग लीजिए, पार्टिसिपेट कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद फिर क्या कीजिए, समाज में अपनी प्रतिष्ठा स्थापित कीजिए, ठीक है। तो ध्यान, ध्यान दीजिएगा, 16 वर्ष से अधिक महिला जिसका शिक्षा प्रशिक्षण किया जाएगा। और एक और चीज़, ये जो सबसे इंपॉर्टेंट यही चीज़ हो सकता है, ये फैक्चुअल चीज़ें पूछते हैं व्यापम में कि ये जो नारी निकेतन है ये कहाँ कहाँ पर है। तो छत्तीसगढ़ में केवल और केवल 3 जगह ये संस्था काम कर रही है, अभी तो 3 ही जगह है, ठीक है, भले हमारे जिले 33 हो गए हैं मगर ये निकेतन जो है 3 ही जगह है, ठीक है। कहाँ कहाँ है तो याद रखिएगा, सबसे पहले देखो ऐसे याद करना है ना, ऐसे एक मैप बना लेना, ठीक, एक हो गया ये वन टू एंड थ्री, ठीक है, ऐसे करके ना पॉइंट करके ये वाला हो गया दंतेवाड़ा, दंतेवाड़ा, ये हमारा रायपुर में तो होगा ही होगा, रायपुर क्योंकि राजधानी है तो यहाँ तो होना ही है, और एक नॉर्थ बेल्ट में होगा, नॉर्थ बेल्ट में अंबिकापुर में। तो नारी निकेतन जो है ये तीन जगह हमारे यहाँ संचालित हो रहा है। पहला हमारा अंबिकापुर में, ऊपर में एकदम, उसके बाद रायपुर में, और तीसरा दंतेवाड़ा में संचालित हो रहा है। तो तीन जगह नारी निकेतन है, ठीक है। उद्देश्य यही है कि जो महिलाएं हैं, जो पांच प्रकार की महिलाएं हैं, जो परित्यज्ञा है, विधवा है, आपका अनाथ है, ये इन महिलाओं को पोषण के साथ साथ आवास प्रोवाइड करना, साथ साथ ये सब निःशुल्क होगा ना, और बता दें ये सब निःशुल्क मिलेगा उनको, और साथ साथ प्रशिक्षण देके उनको स्वावलंबी सेल्फ डिपेंडेंट बनाया जाए ताकि समाज में क्या कर सके, वो अपनी भागीदारी को सुनिश्चित कर सके। तो यही उद्देश्य है। इसके की पॉइंट्स आप याद रखिएगा, सोलह साल, ठीक है, कितने जिले, तो तीन जिले, ठीक, नहीं याद रहेगा तो दारा याद रखना, दारा, दस से दंतेवाड़ा, अ से अंबिकापुर और र से रायपुर, दारा दारा, ठीक है, कैसे याद रखोगे, दारा दारा, ठीक है, द से दंतेवाड़ा, आ से अंबिकापुर, र से रायपुर, तो याद रहेगा किसके लिए है, तो नारी निकेतन के लिए, नारी निकेतन के लिए दारा, ठीक है, कौन आएगा, दारा पहलवान, किसके लिए आएगा, तो नारी निकेतन के लिए, ठीक है, तो नारियों की रक्षा के लिए कौन आएगा, दारा, द से दंतेवाड़ा, आ से अंबिकापुर, र से रायपुर, इस तरह से याद रख सकते हैं। अच्छा, इसमें और क्या क्या चीजें पढ़नी है, लाभ मैंने बताया, देखिए निःशुल्क आपको मिलेगा क्या, आवास, भोजन मिलेगा, शिक्षण मिलेगा, प्रशिक्षण मिलेगा, और प्रयास किसका किया जाएगा, तो आपको सेल्फ डिपेंडेंट बनाने का प्रयास किया जाएगा। तो ये नारी निकेतन का मूल उद्देश्य था, इसी को करना है। इसमें एक चीज मैं आपको बताऊं, इस नारी निकेतन में एडमिशन के लिए, ठीक है, अगर मान लीजिए आप देखो महिलाएं हैं तो सीधा जाकर इसमें इनरोल तो नहीं हो सकती क्योंकि सीट लिमिटेड है, तीन ही जगह है छत्तीसगढ़ में, आप समझ सकते हैं। तो आ, कैसे, और बहुत सारी महिलाएं हैं जो इस तरह से समाज का दुर्व्यवहार को झेल रही हैं, ठीक है, विधवा हैं, अनाथ हैं, परिष्कृत आपका निराश्रित हैं, ठीक है, जिनका कोई नहीं है, ठीक, तो कैसे उसमें जा सकती हैं, क्योंकि तीन ही है, सीट लिमिटेड है। तो देखिए उसके लिए ना आपको क्या करना पड़ेगा, पंजीयन करवाना पड़ेगा, और पंजीयन के लिए आपका रेफरेंस आईडी लगेगा, रेफरेंस कोई करेगा तो आपको उसमें शामिल किया जाएगा। तो कौन आपको पंजीकृत करेगा, स्वीकृति करेगा, या फिर उसमें कौन इनरोल करवा सकता है, ध्यान दीजिएगा इसमें कुछ संस्थाएं हैं, ठीक है। पहली बात तो ये जो नारी निकेतन के लिए ना एक परामर्शकारी संस्था है, नारी निकेतन परामर्शदायी संस्था के अध्यक्ष जो होते हैं वो कलेक्टर होते हैं, इसको याद रखना। नारी निकेतन जो संस्था है उसके परामर्श परामर्श के लिए कौन आएगा कौन नहीं आएगा, उसका संचालन कैसे होगा, उसकी अध्यक्षता कलेक्टर करता है, और वो कलेक्टर ही क्या करेगा, अंतिम से डिसाइड करेगा कि किसको आना है किसको नहीं आना है, पहला बात। दूसरी बात, कोई तो सजेस्ट करेगा ना कि मेरे गांव में ऐसी महिला है, इनको शामिल कर लीजिए। तो देखिए कौन कौन सजेशन दे सकता है, ठीक है, और ये आप कैसे आप यहाँ पर आ सकते हैं। तो देखिए एक बात समझे, सबसे पहले देखिए संपर्क या पंजीयन कैसे, सरपंच अगर आवेदन दे कि इन महिलाओं को शामिल कर ले पहली। दूसरा, नगरीय निकाय के जो वार्ड पार्षद होते हैं, जो नगर, नगरीय निकाय के जो सदस्य होते हैं, वो अगर आपका रेफरेंस दे, ठीक है। साथ साथ विधायक लोग अगर बोले, ठीक है, इनको शामिल कर लीजिए, पंजीकृत कर लीजिए। साथ साथ सांसद भी कर सकते हैं और पंजीकृत स्वयं सेवी संस्थाएं, ठीक है, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं ना, वो भी अगर आवेदन देते हैं कि इनको शामिल कर लीजिए, ठीक है, तो ये आपका परामर्श, आपका नारी आपका सॉरी नारी निकेतन नारी निकेतन संस्था की परामर्शदायी समिति जो होती है वो डिसाइड करती है किसको आना है किसको नहीं आना है। साथ साथ राजपत्रित अधिकारी भी क्या कर सकता है, इसको आ, आपका पंजीयन के लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकता है या आवेदन दे सकता है। तो इसको अंतिम रूप से फैसला कौन करता है, तो ये समिति करती है, जिसका अध्यक्ष कौन होगा, कलेक्टर होगा। तो ध्यान देना इसको, ठीक है। इसका अध्यक्ष कौन होगा, तो कलेक्टर होगा, जो ये क्या करेगा, ये पूरी चीज़ों को पूरा समराइज करके बताता है, मतलब करेगा कि कौन आएगा कौन नहीं आएगा, क्योंकि देखिए सीमित सीट लिमिट, ज़्यादा सीट नहीं होती, चालीस पचास की सीट होती है, ठीक है। तो इसमें अब सबको नहीं रख सकते हैं और हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में तीन ही है, तो कैसे करेंगे, इस वजह से ज़्यादा देखिए एक तो एक क्या होगा, समाज में पीड़ित है, मान लीजिए थोड़ा बहुत सहारा वगैरह मिल जा रहा है तो ठीक रख लो, वो कर लेंगे, मगर जिनको एकदम नहीं मिला है, पिछड़े में और पिछड़ा समझ लीजिए, मान लीजिए पिछड़े हैं, इसमें एक और पिछड़ा है, तो जो ज़्यादा पिछड़ा है उसको शामिल किया जाएगा कलेक्टर की अध्यक्षता में, ठीक, कलेक्टर डिसाइड करता है। एक और की पॉइंट्स आप यहाँ पर याद रखेंगे, इसमें एक की पॉइंट याद रखिएगा कि जो महिलाएं हैं, मान लीजिए कोई विधवा महिला है या फिर कोई और समाज में आपका त्यागशुदा महिला है, तो अगर उसके बच्चे हैं तो वो जो बच्चा है वो सात साल से बड़ा का नहीं होना चाहिए। बच्चे अलाउ है, महिलाएं अपने साथ बच्चों को ला सकती हैं, ठीक है, बट वो जो बच्चा है वो सात साल से बड़ा नहीं होना चाहिए। तो ये थोड़ा सा नियम आप ध्यान रखेंगे, कितने साल से बड़ा अलाउ नहीं है, सात साल, सात साल से जो बड़ा है बच्चा वो अलाउ नहीं। तो ये थोड़ा सा हमारी हो गई आपका नारी निकेतन के बारे में सामान्य जानकारी, ठीक है। तो इसको आप पढ़ेंगे इस तरह से, अगर पढ़ें की पॉइंट्स करके, कितने कितने साल के हैं, सोलह साल की महिलाएं, कितने प्रकार की महिलाएं, पांच प्रकार की महिलाओं, ठीक है। कैसे आएंगी, तो लाभ क्या होगा, तो स्वावलंबन, देखो कार्य क्या होगा, तो स्वावलंबन का कार्य करवाया जाएगा, है ना, इनको सेल्फ डिपेंडेंट बनाया जाएगा, सिखाया जाएगा, प्रशिक्षण दिया जाएगा। और प्रशिक्षण देंगे तो ऐसा नहीं है कि प्रशिक्षण ऐसे खाली पेट दे दें, उनको रहने के लिए घर देंगे और क्या देंगे आपका घर के साथ साथ क्या देंगे, तो आपका भोजन देंगे, ठीक है। और उसके बाद क्या हो जाएगा, ये सीखेंगे। और अब इसके पंजीयन, पंजीयन करवाने के लिए ये जो लोग हैं, ये लोग अगर अनु आपका क्या करते हैं, प्रस्ताव रखते हैं, तो एक समिति है जो जिसका नाम, वही समिति का नाम है आपका महिला आपका संस्थान परामर्शदायी समिति जो है, इसी का, इसी का अध्यक्षता जो कलेक्टर करता है वही अलाउ करेगा कि आपको आना है कि नहीं आना है। अच्छा, कितने, कितने जगह है, तो की पॉइंट्स देखिए कितने जगह है, दारा याद रखिएगा, दो से आपका दंतेवाड़ा, और से अंबिकापुर और से रायपुर, तीन जगह है, ठीक। तो ये, ये हमारा नारी निकेतन के बारे में हो गया, इतना ही है। उसके बाद अगला जो है, उसके बाद अगली जो योजना है, हा, वो कौन सी है, बालगृह, ठीक है। तो ऐसे ही हमको पढ़ना है, ठीक है। बालगृह के बारे में ध्यान दीजिए, फिर बाल कुटीर के बारे में पढ़िए, पढ़ लेंगे। इस तरह से हम करेंगे ना तो हमारा सिलेबस और जो लिखा है वह उतना <coughs> सॉरी जो लिखा है उतना ही पढ़ना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ज़्यादा कठिन नहीं है, बस आप लगे रहिए और पढ़ते रहिए। जो जो चीज़ें मैंने बताई अभी इस सबको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। सिलेबस का यही पार्ट है, जो लिखा रहता है वही आता है, ठीक है। आज के लिए इतना ही रखते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।